नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सक्सेस एवरीवन में। आज हम सभी शिक्षण कौशल के अंतर्गत 20 सबसे महत्वपूर्ण सवाल पढ़ने जा रहे हैं। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने अलग अलग किताबों से आपके लिए छांट कर लाए हैं। इसमें एक या दो प्रश्न आपको शिक्षक भर्ती परीक्षा या टेट में अवश्य मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा अगला वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल, राज्य शिक्षा संस्थान कहाँ है? राज्य शिक्षा संस्थान कहाँ है? तो राज्य शिक्षा संस्थान इलाहाबाद में है। दूसरा सवाल, राज्य विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? तो राज्य विज्ञान संस्थान भी इलाहाबाद में है। चलिए देखते हैं तीसरा प्रश्न, राज्य हिंदी संस्थान कहाँ पर है? दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। हिंदी संस्थान, तो राज्य हिंदी संस्थान वाराणसी में है। चलिए देखते हैं चौथा क्वेश्चन, राज्य शैक्षिक तकनीकी संस्थान कहाँ पर है? राज्य शैक्षिक तकनीकी संस्थान तो ये लखनऊ में है। पांचवा प्रश्न, आंग्ल भाषा शिक्षण संस्थान कहाँ पर है? आंग्ल भाषा शिक्षण संस्थान भी इलाहाबाद में है। छठा प्रश्न, मनोविज्ञान और निर्देशन विभाग कहाँ पर है? मनोविज्ञान और निर्देशन विभाग इलाहाबाद में है। सातवां प्रश्न, राज्य परियोजना कार्यालय कहाँ पर है? परियोजना कार्यालय जहाँ से सभी परियोजनाओं का क्रियान्वयन होता है, तो राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ में है। चलिए देखते हैं आठवां सवाल, सीमैट कहाँ पर है? तो सीमैट इलाहाबाद में है। नवा क्वेश्चन, सीमैट का पूरा नाम क्या है? तो सीमैट का पूरा नाम राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान है। एक बार मैं फिर रिपीट कर दूं, राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान। चलिए देखते हैं दसवां सवाल, सीमैट का गठन कब हुआ? तो सीमैट का गठन उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में हुआ था। चलिए देखते हैं ग्यारहवां सवाल, ग्यारहवा सवाल है एनसीटीई का पूरा नाम क्या है? एनसीटीई का पूरा नाम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद है। दोस्तों, ज़्यादातर एग्ज़ाम में ये फुल फॉर्म पूछी जाती हैं। चलिए देखते हैं बारहवा क्वेश्चन। एनसीटीई की स्थापना की गई थी। एनसीटीई की स्थापना कब की गई थी? तो एनसीटीई की स्थापना उन्नीस में की गई थी। चलिए देखते हैं तेरहवा सवाल। एनसीटीई में कुल कितने सदस्य होते हैं? ध्यान दीजिएगा इस सवाल पे। एनसीटीई में कुल सदस्यों की संख्या होती है इकतालीस। चलिए देखते हैं चौदहवा सवाल। डीपीईपी का पूरा नाम क्या है? डीपीईपी का पूरा नाम जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, क्योंकि ये कुछ लोगों के लिए नया होगा। डीपीईपी का पूरा नाम जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम है। चलिए देखते हैं पंद्रहवा सवाल। डीपीईपी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो डीपीईपी की स्थापना भी उन्नीस सौ सतानवे में हुई थी। चलिए देखते हैं सोलहवा सवाल। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश में कब लागू हुआ? देखिए, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश की परीक्षा है तो उत्तर प्रदेश से संबंधित क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाएँगे। तो स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश में कब लागू हुआ? तो उत्तर प्रदेश में लागू हुआ था 2004 में। सत्रहवा सवाल, सर्व शिक्षा अभियान का गठन किस वर्ष हुआ था? सर्व शिक्षा अभियान का गठन वर्ष 2001 में हुआ था। चलिए देखते हैं अठारहवा सवाल, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान कहाँ पर है? उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान कहाँ पर है? तो ये इलाहाबाद में है। उन्नीसवा सवाल, न्यूपा का पूरा नाम क्या है? न्यूपा का पूरा नाम क्या है? तो न्यूपा का पूरा नाम राष्ट्रीय शैक्षिक आयोजन एवं प्रशासनिक विश्वविद्यालय है। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, राष्ट्रीय शैक्षिक आयोजन एवं प्रशासनिक विश्वविद्यालय। चलिए देखते हैं आज का आखिरी बीसवां सवाल, न्यूपा का मुख्यालय कहाँ है? तो न्यूपा का मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण बीस सवाल। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।